Hello everyone, welcome to Devi Debiss Creations. आज मैं आप लोगों को अम्ब्रेला फ्रॉक बनाना सिखाऊंगी, जिसको गाउन भी बोलते हैं, और इसको दो पार्ट में बनाते हैं। और ये वीडियो अच्छा लगेगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ये सबसे पहले चोली को अलग और घेरा को अलग बना, अलग अलग करके बनाना पड़ता है। सबसे पहले मैं चोली के नाप लूँगी। मेरे इधर जैसा चेस्ट है उसके हिसाब से मैं आ, पूरा कटिंग करूँगी। जैसे ये लेंथ है चोली का पंद्रह, तो एक इंच जोड़ के सोलह इंच तक ली हूँ। और जो कंधा है वो आठ इंच का कंधा है और बगल उतार है आठ इंच। दोनों तरफ ऐसे निशान लगा देना है। फिर गले की चौड़ाई है साढ़े तीन इंच, क्योंकि पीछे से बंद टाइप का रहेगा तो इसीलिए कंधा चौड़ा लेना पड़ता है और गले की चौड़ाई भी ज़्यादा लेना पड़ता है नॉर्मल से। और पीछे की गला रहेगा साढ़े तीन इंच तक का। तो मैं दोनों पार्ट को एक ही साथ कटिंग कर रही हूँ। आप लोग को जैसा भी सुविधा लगे उस हिसाब से कटिंग कर लेना है। फिर ऐसे सभी निशान को जोड़ देना है। और सामने जो आर्म होल का गोलाई रहेगा उसके लिए थोड़ा सा आधा इंच अंदर तरफ लेना है। और फिर चेस्ट है बीस इंच, उसका आधा है दस इंच में मैं गोलाई लग गो, गो, ऐसे दस इंच तक लेना है। और फिर आर्म होल का गोलाई शेप में ऐसे निशान लगा देना है। ये एक अंदर वाला थोड़ा गहरा ज़्यादा होगा और बाहर का थोड़ा कम। और फिर उससे दो इंच ज़्यादा मार्जिन लेना रहता है। जितना भी चेस्ट या कमर रहेगा उसके साथ दो इंच प्लस करना है। और फिर ऊपर से और फिर गले का भी निशान ऐसे मैं इधर गोल गले में रखूँगी। आप लोग अपने अपने हिसाब से गला तैयार कर सकते हैं। ऐसा कुछ नहीं है गोल ही रखना है, कोई भी शेप दे सकते हैं। फिर ऊपर से चेस्ट से कमर तक का निशान ऐसे लगा देना है। फिर इसको कटिंग कर लेना है। मेरा कटिंग तैयार हो गया और ऊपर कंधे तरफ थोड़ा सा तिरछा करके कटिंग कर लेना है। और फिर मैं अंदर वाला हिस्सा मतलब पीछे पार्ट को बाहर निकाल के जो सामने का पार्ट है उसका कटिंग करूँगी, गले का और आर्म होल का, क्योंकि सामने का जो गला है वो थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा है, साढ़े छः इंच तक ली हूँ, पीछे का साढ़े तीन इंच। और फिर आर्म होल का भी थोड़ा सा गहराई से कटिंग कर लेना है।
अब मेरा कटिंग हो गया है तो मैं दोनों पार्ट में सामने और पीछे ऐसे लिख ली हूँ, एस और पी अपने सुविधा के लिए। फिर मेन फैब्रिक के ऊपर रख के इसको कटिंग कर ली हूँ। अब घेरा को कटिंग करूँगी, इधर मैं चार फोल्ड कर ली हूँ। मेरे पास पूरा साड़ी था, उसको मैं पूरा यूज़ कर ली थी। तो ये चार फोल्ड हो गया है, फिर इसको तिरछा करके और और एक फोल्ड देना है। तो फिर पूरा ये आठ फोल्ड हो जाएगा। और मेरे इधर जो कमर है वो है चालीस इंच, तो उसको आठ से डिवाइड करना है तो पाँच इंच आएगा। तो ऊपर कमर में मैं पाँच इंच में निशान लगाऊँगी, पाँच इंच करके ऐसे गोलाई शेप में देना है। ये ऐसे गोलाई शेप में इसको ड्रॉ कर ली हूँ। फिर इसको निशान को अच्छे से बराबर करके कटिंग कर लेना रहता है। और फिर ऊपर से नीचे तक का मेरा जितना लेंथ है थर्टी टू इंच, मैं उसको उस हिसाब से पूरा मैं गोलाई दूँगी। इंची टेप को सावधानी से रखना है, आगे पीछे ना हो, नहीं तो फिर घेरा भी ऊपर नीचे हो जाएगा। ये मेरा निशान देना कंप्लीट हो गया है। फिर मैं इसको कटिंग कर लूँगी। और जहाँ कम हो रहा है उधर मैं जो कटिंग के बाद एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको मैं जोड़ दूँगी। ये ऐसा एक्स्ट्रा कपड़ा ले ली हूँ, इसको जोड़ देना है बस, और कुछ नहीं करना है। जोड़ने के बाद फिर पूरा घेरा को एक बार रख के बरोबर में जो भी आगे पीछे रहेगा कपड़ा उसको कटिंग कर लेना है। फिर घेरा के बीच जो दो पार्ट है उसको बीच में से जॉइंट करूँगी, एक तरफ जॉइंट करूँगी, एक तरफ खुला ही रहेगा कि वो आखिरी में उसको जॉइंट करना रहता है। और फिर घेरा के नीचे मैं गोटा पट्टी का ऐसे लेस लगाऊँगी। आप लोग प्लेन सिंपल फोल्ड भी कर सकते हैं या तो पीको भी कर सकते हैं। इधर मैं ऐसा लेस लगाऊँगी। ऐसे मेरा लेस लगाना कंप्लीट हो गया है और घेरा भी बन के तैयार। अब मैं चोली को तैयार करूँगी।
अब सामने के पार्ट को पहले तैयार करूँगी। ये जो गला है पहले उसको तैयार कर लूँगी सिलाई लगा के। ये मेरा दोनों पार्ट ही कंप्लीट हो गया है। अब फिर मैं सामने थोड़ा गोटा पट्टी का डिज़ाइन डालूँगी चोली में और ऐसे निशान लगा लूँगी ताकि जब गोटा पट्टी लगाऊँगी वो सीधा सीधा मैं इसको लगा सकती हूँ। ये मेरा लगाना कंप्लीट हो गया है। आप लोग कोई भी डिज़ाइन डाल सकते हैं इसमें। फिर मैं प्रिंसेस कट में इसको सिल लूँगी सामने के चोली को और पीछे टक्स लगा दूँगी। ये मेरा प्रिंसेस कट में सिलाई कंप्लीट हो गया है। फिर दोनों आ, पार्ट को ऊपर से कंधे में जोड़ाई जोड़ लगा लूँगी, स्लीव्स भी लगा ली हूँ। फिर मैं इसको आ, फिटिंग करूँगी। फिटिंग का निशान निशान लगा रही हूँ ग्यारह इंच में, क्योंकि मेरा जो चेस्ट है वो बाईस इंच का है तो उसका आधा है ग्यारह इंच और कमर भी बीस इंच का है, उसका आधा है दस इंच में। ऐसे एक तरफ से फिटिंग करूँगी पहले, दोनों तरफ से सिलाई नहीं लगाना है, पहले एक ही तरफ से सिलाई लगाना है और निशान दोनों तरफ ही लगा लेना है। उसके बाद मैं पहले डोरी को तैयार कर लूँगी। आगे पीछे दो डोरी रहेगा, उसके लिए ये तकिया वाला डोरी मैं इसको यूज़ करूँगी, तकिया जैसे इसको बनाऊँगी लटकन को। तो इसके लिए तीन बाई तीन इंच का एक कपड़ा ले ली हूँ और इसको डोरी के साथ पहले सिल लूँगी। चारों तरफ से नहीं सिलना है, तीन तरफ से सिलना है और एक तरफ थोड़ा खुला छोड़ देना है। फिर इसके अंदर जो भी टुकड़ा कपड़ा बचेगा उसको अंदर डाल देना है और अंदर ऐसे डालने के बाद ऊपर से जहाँ जिस तरफ खुला है उस तरफ से एक सिलाई लगा देना है। मेरा सिलाई लगाना कंप्लीट और ये तकिया डोरी भी, लटकन भी, तकिया वाला लटकन भी ये देखो तैयार हो गया है।
फिर मैं घेरा को चोली के साथ अटैच करूँगी। अगर घेरा में थोड़ा ज़्यादा कपड़ा रहेगा चोली के हिसाब से तो आप लोग उसमें दो, एक दो प्लेट्स भी डाल सकते हो। इसमें घबराने वाली कोई बात नहीं है, क्योंकि कम ज़्यादा होता ही है थोड़ा सा, क्योंकि ये कटिंग गोलाई शेप में कटिंग के बाद उड़े भी टाइप का हो जाता तो कभी कभार कम या ज़्यादा होता है। कम होता तो तो कटिंग कर लो, और ज़्यादा होगा तो उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, एक दो प्लेट्स डाल देना तो इसमें बरोबर आ जाएगा। और फिर बीच में मैं ये डोरी को रख के एक ही साथ सिलाई लगा दूँगी। जहाँ पे डिज़ाइन डाली हूँ चोली का दोनों तरफ उस, उसके हिसाब से मैं डोरी को अटैच करूँगी। फिर जिधर खुला वाला हिस्सा था आ, घेरा का, पूरा नीचे से ऊपर चोली तक का पूरा मैं ऐसे सीधा सीधा सिलाई लगा देना है। ये सिलाई लगाने के बाद फिर मेरा ये गाउन कंप्लीट हो गया है। Thank you.